हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या आप एक से ज़्यादा demat account open कर सकते हैं। तो इसका आंसर है दोस्तों यस, आप लोग कितने भी demat account open कर सकते हैं, ये allowed है एंड लीगल है दोस्तों। बट दोस्तों इससे संबंधित जो भी आपके डाउट्स है वो मैं क्लियर करने की कोशिश करूंगा एंड इसमें क्या बेनिफिट है एंड क्या आपको नुकसान है ये भी हम इस वीडियो में बात करते हैं। तो सबसे पहली बात दोस्तों, एक पैन कार्ड के थ्रू एक ब्रोकर के साथ में आप लोग एक ही demat account open कर सकते हैं। अलग अलग ब्रोकर के साथ में आप लोग अलग अलग demat account आप लोग ओपन कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें फ़ायदा क्या है। अगर आप लोग एक से ज़्यादा demat account open करते हैं तो आप लोग tradin के लिए अलग यूज़ कर सकते हैं और आप लोग इन्वेस्टमेंट के लिए अलग यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको थोड़ा सा मेंटेन करना आसान रहेगा। अगर आप लोग दोनों को एक ही demat account में यूज़ करेंगे, tradin भी एक से करेंगे, इन्वेस्टिंग भी आप लोग एक से करेंगे, तो आपके लिए थोड़ा सा मेंटेन करना डिफिकल्ट हो जाएगा। तो आप लोग अलग अलग demat account को आप लोग tradin और इन्वेस्टमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं। एंड दोस्तों आप लोग tradin के लिए डिस्काउंट ब्रोकर का यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई भी जीरो ब्रोकरेज वाला है उसका आप लोग यूज़ कर सकते हैं। एंड इन्वेस्टमेंट के लिए आप लोग है वो फुल टाइम सर्विस ब्रोकर का भी यूज़ कर सकते हैं। एंड दोस्तों कभी भी आपको लगता है कि ये ब्रोकर बंद हो सकता है तो आप अपने demat account में से शेयर है वो दूसरे demat account में कभी भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, इसका भी आप लोगों को फ़ायदा रहेगा दोस्तों। एंड अगर आप लोगों के पास में एक से ज़्यादा demat account है तो हो सकता है कि किसी में आपको कोई भी चार्टिंग सॉफ्टवेयर वगैरह अगर आपको पसंद आता है तो उसका आप लोग यूज़ है वो आसानी से कर सकते हैं एंड tradin भी आप लोग दूसरे अकाउंट से कर सकते हैं। नुकसान की हम लोग बात करें दोस्तों, अगर आप लोग multiple demat account open करते हैं तो आपको इसमें अलग अलग demat account में अलग अलग एएमसी चार्जेस है वो पे करना होगा। अगर आप लोग ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो आप लोग जीरो एनुअल मेंटेनेंस वाले अकाउंट भी आप लोग ओपन कर सकते हैं, जिसमें आपको किसी भी प्रकार का अकाउंट ओपनिंग फीस नहीं है एंड किसी भी प्रकार का आपको एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस नहीं लगता है। जैसे कि Fyers, धन, ग्रो, ये demat account, इसमें आपको कोई भी एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस नहीं लगता है, तो इनका भी आप लोग है वो यूज़ कर सकते हैं। एंड काफ़ी सारे लोगों का डाउट रहता है दोस्तों, जो भी एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस होते हैं या फिर अदर कोई भी चार्जेज होते हैं, क्या हमारे बैंक से ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो सकते हैं? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों, ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट से कभी भी चार्जेस वो डिडक्ट नहीं होते हैं। आप लोग जैसे ही अपने बैंक अकाउंट से demat account में पैसा ऐड करोगे तभी आपका एनुअल मेंटेनेंस चार्ज जो लगा हुआ है वो आपका कटेगा, नहीं तो आपका नहीं कटेगा। ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट से कभी भी डिडक्ट नहीं होगा, इसके लिए आप लोग बेफिक्र रहिएगा। एंड दोस्तों अगर आप लोगों ने एक से ज़्यादा demat account open कर रखे हैं और आप लोग उनका यूज़ नहीं करते हैं तो आपका demat account डोरमेट हो जाएगा, यानी आपका इनएक्टिव हो जाएगा। तो इसके लिए आपको ज़रूरी है कि उसको आपको एक्टिव रखना पड़ेगा। तो इसके लिए आप लोग कुछ ना कुछ उसमें है वो एक्टिविटी करते रहिएगा, नहीं तो आपका demat account क्लोज हो जाएगा या फिर डोरमेट हो जाएगा, यानी आपको फिर से उसमें केवाईसी करनी पड़ेगी। तो ये है दोस्तों, एक से ज़्यादा demat account आप लोग ओपन कर सकते हैं, करना चाहो तो allowed है एंड लीगल है दोस्तों। कोई भी आप लोग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, जो भी इंडिया के टॉप ब्रोकर है उनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, डायरेक्टली आप लोग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में।
आपका कोई भी अदर डाउट है तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं। जय हिंद।